बालों को दस गुना तेजी से लंबा, घना, मजबूत बनाने वाला हेयर ऑयल घर पर किस तरीके से बनाना है। आपको रेसिडिंग हेयर लाइंस की प्रॉब्लम है या आपको डी एच टी की प्रॉब्लम से आपके बाल बीच में से धीरे धीरे जाते जा रहे, बालों में काफ़ी हेयर थिनिंग हो गई जिससे आपके बाल कमज़ोर होकर कोम करने में काफ़ी टूटने लग गए। तो ये सभी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हेयर ऑयल को किस तरीके से आप आसानी से घर पे बना सकते हो, आपको कोई डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए हमें सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, वो है कड़ी पत्ता, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको थोड़े से अमाउंट के अंदर कड़ी पत्ता को ले लेना है। इस कड़ी पत्ते को अगर आप सही तरीके से यूज़ कर लेते तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम कम हो सकती है। किस तरीके से इसका यूज़ करना होगा मैं आपको आगे वीडियो बताने वाला हूँ। इस कड़ी पत्ते के अंदर एंटीऑक्सीडेंट पाया गया है और हमारे स्कैल्प के अंदर ये ब्लड फ्लो बढ़ा जाता है, जिससे हमारे हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम कम होने लगती है, हेयर को अच्छा न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने का काम करता है। इसके बाद हमें सेकंड चीज़ की जरूरत पड़ेगी, वो जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो काली मिर्च और लौंग, दोनों चीज़ों को थोड़ी थोड़ी अमाउंट में कुछ इस तरीके से आपको निकाल लेना अलग से। लौंग हमारे डेंड्रफ को मेंटेन करने के साथ साथ हेयर ग्रोथ बढ़ाने में बहुत ही कारगर होता है, तो आपको दोनों चीज़ों को ले लेना है। तो अभी हम इसको रखते हैं साइड में। सबसे पहले आपको करना है क्या है, एक बाउल के अंदर ऑयल ले लेना। ऑयल कौन सा वाला लेना है, अगर आपके पास अवेलेबल हो कोई भी हेयर ऑयल वो ले लेना है। लेकिन अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल में वो है कोकोनट हेयर ऑयल, शुद्ध वाला कोकोनट हेयर ऑयल, कोई आर्टिफिशियल कलर वाला नहीं। तो इस ऑयल के अंदर हमें कड़ी पत्ते को ऐड कर देना। तो कुछ इस तरीके से इसको निकाल लेना और इस पत्ते को हमने जो ऑयल यूज़ करा कोकोनट हेयर ऑयल उसके अंदर मिला देना है। डैमेज बाल को रिपेयर करने के लिए भी कड़ी पत्ता बहुत ही कारगर माना जाता है, यानी डैमेज बाल काफ़ी बीच में से टूटने लगते, काफ़ी कमज़ोर होने लगते, जिससे आप बाल आपके काफ़ी थिन भी होने लगते हैं। तो ये बिल्कुल रिकवर कर देगा आपके बालों को। तो कुछ इस तरीके से हमने इस कोकोनट हेयर ऑयल के अंदर इस कड़ी पत्ते को डुबा देना है। अब हमें इसके अंदर सेकंड इंग्रेडिएंट लेना है, जो हमने दो चीज़ आपको बताया था, लौंग और काली मिर्च, इसको भी हमें इसके अंदर मिला देना है। तो अब हमें तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और उसको गैस पर रख के पकाना है। इतना पकाना है कि अच्छे से ये बिल्कुल पक कर इसका जो भी एक्सट्रैक्ट है, जो भी इसका जूस है, बिल्कुल अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए ऑयल के अंदर। तो हमने अब इसको गैस पर रख दिया है और हल्की आंच पे बिल्कुल पकाना है। एक बात का आपको खास ध्यान रखना है कि ये ऑयल बिल्कुल जलना नहीं चाहिए, वरना आपका ऑयल ख़राब हो जाएगा। तो आपको हल्की आंच में रख के धीरे धीरे बॉईल होने देना है। तो अभी हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, इसको पका लेते हैं। तो अब ये ऑयल बिल्कुल अच्छे से बॉईल होने लगा है और इसको ठंडा नहीं होने देना, आपको इसको गर्म होने पर ही छानना। तो एक बाउल के ऊपर आपको छन्नी को रख के जो गर्म ऑयल है उसको ध्यान से छानना है, आपके हाथों पर ना लगे वरना आपके हाथ जल सकते हैं। तो इस ऑयल को हम छान ले रहे हैं, गर्म ही रखना है। एक बात का आपको खास ध्यान रखना है, ये ऑयल आपका ठंडा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम जो आगे करने वाले नेक्स्ट स्टेप वो बहुत ही काम आने वाला आपके लिए। अब इसको अच्छे से हम छान लेते हैं। तो ये गर्मा गर्म हेयर ऑयल हमारा निकल चुका है, जो हमने इसको अच्छी तरीके से छान लिया है छन्नी पे रख के।
अब हमें क्या करना है, ग्रीन टी का यूज़ करना है। दोस्तों ग्रीन टी हमारे डेंड्रफ को क्लीन करने के लिए, स्कैल्प की सफाई करने के साथ ही साथ हमारे हेयर ग्रोथ बढ़ाने में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो ग्रीन टी का एक पाउच आपको इस गर्मा गर्म ऑयल के अंदर डुबाए रखना है, पाँच से दस मिनट तक आपको डुबाए रखना है। उसके बाद इस ग्रीन टी के जो भी ये एक्सट्रैक्ट है इसके अंदर अच्छे से शामिल हो जाएंगे, अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। इसका जो ही इफेक्ट आपको स्कैल्प पे काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। आपकी स्कैल्प में जो भी डेंड्रफ थी वो रिमूव हो जाएगी, आपकी हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम थी वो कम होगा, आपको जो ड्राई डैमेज बाल हो गए थे, हेयर के अंदर स्मूथनेस नहीं थी, आपने रिबॉन्डिंग ट्रीटमेंट ले लिया, आपने कोई भी हेयर स्ट्रेटनर यूज़ करने पर आपके बाल डैमेज हो गए थे, काफ़ी थिन होने लग गए थे, ज़्यादा हेयर वैक्स यूज़ करने पर आपके बाल काफ़ी ड्राई डैमेज हो गए थे, वो बिल्कुल कम होने लगेंगे अब इस हेयर ऑयल को यूज़ करने लगेंगे। तो आपको यूज़ किस तरीके से करना है, आपको ओवरनाइट के लिए ही यूज़ करना है, या आप इसको दिन में भी लगा कर रख सकते हो, लेकिन आपको बाहर नहीं जाना वरना धूल मट्टी आपके बालों पर चिपक सकती है। तो कुछ इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो।